So hello my dear friends, आज का वीडियो इंस्टाग्राम के मेंसन के उपर है तो बहुत दिन से बहुत सरे कॉमेंट आ रहा है कि भाई जो मेंसन है वो हम लोग नहीं कर पार रहे हैं चाहे वो अपने स्टोरी हो चाहे अपने बायो हो इसमें हम लोग किसी को मेंसन नहीं कर पार रहे हैं तो फिलाल बायो का मेंसन का जो केटेगोरी है वो मैं साइट पे रखता हूँ तो पहले ये बात बता देता हूँ कि स्टोरी पे अगर आप किसी को मेंसन नहीं कर पार रहे हैं तो उसका solution इस वीडियो के थूँ आप मेयाद दूँगा अगर बायो पे किसी को आप mention नहीं कर पा रहे हैं तो उसका solution वीडियो एक अलग से बना दूँगा तो फिलाल आज इस वीडियो के थूँ आपको बताएंगे आप अपने माई स्टोरी पे जो फोटो आप जो पिक्चर आप सेयर करते हैं या जो वीडियो आप सेयर करते हैं उसको आप mention नहीं कर पा रहे हैं या आप mention करते हैं तो उसके पास notification नहीं जाते हैं इसको उपर ही आज का वीडियो है तो चलिए बताते हैं इस वीडियो के तुरू तो किस तरह के से आप अपने प्रॉब्लम जो है उसको सॉल्व कर सकते हैं अजय है तो सबसे पहले है आप अपने Instagram अपडेट कर लेना है ठीक है अपडेट करने के बाद दो चीज आपको दिमाग में रखना पड़ेगा एक तो जो अपको मिंशन कर रहे है वो पर्मिशन दिया है कि नहीं दिया है आपको तो पर्मिशन किस तरह के से आप उस account का चेक करेंगे तो सबसे पहले उसका profile पर आना ठीक है आने के बाद इधार जो त्री बार option आप देख रहे हैं तो इस में आपको click करना पड़ेगा तो जब भी आप click करेंगे तो कुछ इस तरीके से एक interface आपके समने तो यह section पर आपको आना पड़ेगा तो जब भी आप click करेंगे तो इधार आप देख सकते हैं कि mention का एक option है ठीक है तो इस mention का option को आपको check करना है तो एक बार click कर देना तो करने के बाद इधार तीन option दिया गया है एक everyone का एक pupil you follow and none तो आपको देखना है कि जो person को आप mention करने जा रहे हैं अपने story पे यह सारा process उसके account से होगा अगर वो आपके friend है तो उसको इस तरीके से instruction देना कि वो यह mention वाले option पे आ जाए and check कर ले कि उसका जो mention का जो permission है वो everyone है ना pupil you follow है और none है यह इस में से कौन सा है अगर माल लीजिए वो person आपको follow नहीं किये है तो आप तो आप कभी भी उसके account को mention नहीं कर पाएंगे तो उसको क्या करना पड़ेगा everyone करके रखना पड़ेगा otherwise आपको follow करना पड़ेगा तो यह दो option से एक option को उसको choose करना है उसके बाद back आईए back आने के बाद आपको अपने story जो है उसको open करना पड़ेगा तो मैं एक story ले लि picture select करने के एक option है अगर आप अपने story पर multiple picture select करते हैं तो उस time पर क्या होता है कि किसी को mention करते हैं तो वो mention का message जो है उसके inbox में so नहीं करता है ठीक है तो यह problem है Instagram के by default इस problem का solution में आखरी end तक बताऊंगा वीडियो को skip मत करिए तो यह वाले जो option है इसमें आपको click करना पड करने के बाद इधर आपको एक option देखने के लिए मिल जाएंगे कि mention का तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा click करना पड़ेगा तो जब भी आप click करेंगे तो इधर उस account का नाम जो है उसको आपको search करना पड़ेगा यानिकि लिखना पड़ेगा यानिकि उसका ID का name लिख करूंगा तो चलिए send to पे click करके मैं क्या करता हूँ share करता हूँ ठीक है उसके बाद मैं done कर देता हूँ ओके तो यह जो story है यह आप देख सकते हैं कि post हो रहा है पोस्ट हो गया है उसके बाद मैं message पे जाता हूँ और देखता हूँ कि इसको कोई message मिला है कि नहीं मिला है mention क तो देख सकते हैं इधर जो message है वो आ गया है यानि कि मेरा mention जो है work कर रहा है और जिसको mention किया हूँ वो उस settings को on करके रखे हैं ठीक है तो चलिए मैं इसको अब delete कर देता हूँ क्योंकि मुझे swap करना नहीं चाहिए अगर आप किसको mention नहीं कर पा रहे है सपास माल लीजिए उसका settings जो है वो बरबर है वो आपको follow भी किये हैं लेकिन उसके बाद भी आप उसको mention नहीं कर पा रहे हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा एक report करना पड़ेगा किधर से करेंगे अपने profile पे आना यानि कि खुद के profile पे आना ठीक है आपके कोई दोस्त के profile से मत जाना करने के बाद उपर आप देख सकते हैं कि report a problem so is ने क्लिक करना करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा इधर एक नीचे वाले सबसे नीचे में एक option है कि problem report a problem so is में क्लिक करना पड़ेगा तो जब भी आप अप क्लिक करेंगे तो इस तरहे से एक interface आपके समने joint हो जाएं उसका जो mention message है उसके inbox में नहीं जा रहा है तो उसके बाद एक take a screenshot लेना लेने के बाद उधर post कर देना post करके आपको इधर submit कर देना परेगा तो 24 hours के भीतर आपको वो message जो है वो मिल जाएंगे और आपके जो problem है और solve हो जाएंगे और इधर क्या लिखना है ये जो blank section है इसमें क्या लिखना है ये decision box में मैं लिख दूँगा उसको देखकर आप इधर fill up कर लेना ठीक है इस तरीके से आप mention वाले जो problem है उसको solve out कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे अगर इस वीडियो के त्रूँ थोड़ा बहुत भी जांकरी आपको मिलता है तो इस वीडियो के comment section पर comment करके बताना कि वीडियो कैसा लगा फिलाल भी नेक्स्ट वीडियो में अब तक लिए अबना ध्यान दाखेगा बाबाय टेकर सुमें नेक्स्ट वीडियो